Hey guys, welcome back to twinflame now channel. Okay, um, आज का जो टॉपिक है वो बहुत फेमिनिन्स के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, स्पेशली uh, उन फेमिनिन्स के लिए जो uh, इस टाइम पे काफ़ी चीज़ें फेस कर रही हैं। और वो जो काफ़ी चीज़ें फेस कर रही हैं वो ये हैं कि uh, वो इस टाइम कन्फ्यूजन में है इस चीज़ को लेकर कि जो हमारे मास्कुलिन्स हैं वो इतना ज़्यादा हमारे लिए सेक्सुअली इंक्लाइंड क्यों हैं। तो जो मैस्कुलिन्स हैं वो अपने ट्विन फ्लेम के लिए, अपनी फेमिनिन के लिए सेक्सुअली इसलिए इतना ज़्यादा इंक्लाइंड हैं क्योंकि मैस्कुलिन्स को हमेशा से यही पता है कि यू uh, उनके way of expressing things through intimacy ही है। तो बहुत सारी फेमिनिन्स कंप्लेन करती है कि मैस्कुलिन जो हैं वो ओनली sexuality की तरफ इंक्लाइंड हैं और they don't care about love. बहुत सारी फेमिनिन्स की कंप्लेन मेरे पास भी आई है। और जो as a as a masculine जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है वो ये है कि फेमिनिन्स जो हैं उनके सेक्रल चक्रा में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, तो फियर ऑफ गेटिंग इंटीमेट आपके ट्विन फ्लेम के साथ फियर होते हैं, आपके सेक्सुअल ट्रॉमास होते हैं बहुत सारे जिनको हील करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जब आपके जो आपके ट्विन फ्लेम से आप मिलते हो तो वो सेक्रल चक्रा के जितने भी फियर हैं आपके बाहर आते हैं, राइट। तो जब आपके ट्विन फ्लेम आपको फिज़िकली टच करना शुरू करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होनी शुरू होते हैं। आपके सेक्रल चक्रा के सारे फियर बाहर आते हैं कि ये भी बाकियों की तरह निकलेंगे, इंटीमेट होके भाग जाएंगे या ये कर लेंगे या वो कर लेंगे। बट जो फेमिनिन्स होती हैं उनका बेसिकली जो पार्ट होता है वो होता है लव, और जो मैस्कुलिन होते हैं उनका होता है sexuality. तो इंटीमेट ज़्यादा होना वो पसंद करते हैं मैस्कुलिन्स। और जो दोनों की एनर्जीज मर्ज होती है और दोनों बैलेंस, आप बैलेंस आउट करना शुरू करेंगे, अपने सेक्रल चक्रा पे वर्क करना शुरू करेंगे, लव और sexuality दोनों को बैलेंस करना शुरू करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके मैस्कुलिन भी जो हैं वो sexuality और लव दोनों को बैलेंस आउट करना शुरू कर रहे हैं और वो लव की तरफ भी उतना इंक्लाइंड हो रहे हैं जितना आप sexuality की तरफ इंक्लाइंड हो रहे हैं। तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है अगर आप दोनों इंटीमेट होना चाहते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अपने मैस्कुलिन को एनर्जी मत भेजो, अपने मैस्कुलिन को sexuality के बारे में मत सोचो, ऐसा आप कर ही नहीं सकते। अगर बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही वियर्ड बात इसमें ये है कि अगर आप के मैस्कुलिन को इंटीमेट होना आपके साथ पसंद है तो आपको भी उतना ही पसंद होगा। ऐसा हो ही नहीं सकता अगर आप ट्रू ट्विन फ्लेम हैं तो आ, आपको भी इतना ही पसंद होगा जितना आपके मास्कुलिन को पसंद है। ये बहुत ही एक बहुत ही बहुत ही डीप टॉपिक है और जितना आप अपने अंदर मर्ज होना शुरू होंगे, आपकी जो कुंडलिनी है वो राइज़ होना शुरू होगी। राइज़ हो रही है या नहीं हो रही उसके बारे में आपको इतनी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने ट्विन फ्लेम से मिले हो तो आप ऑलरेडी कुंडलिनी राइज के उस स्टेट में हो और उस जर्नी पे हो। अवेयरनेस आपके अंदर उतनी ही है। और मेरा भी एक्सपीरियंस रहा है 2016 में जब मैं अपनी ट्विन फ्लेम से मिली थी और हमारा फर्स्ट सेपरेशन हुआ था, हमारी कंट्री शिफ्ट हुई थी और मेरे भी एकदम निर्वाणा वाली स्टेट आई थी फॉर टू मंथ्स। तब मुझे समझ नहीं थी ये सब चीज़ें क्या हो रही हैं मेरे साथ। तो मेरी कुंडलिनी भी रेज़ हुई थी उस टाइम पे। बट आपका जो फोकस होना चाहिए, जो आपकी कुंडलिनी है वो इंटीमेट रिलेशनशिप आपसे मांगेगी। क्यों? क्योंकि आपका एक डीप और इंटीमेट रिलेशनशिप आपके ट्विन फ्लेम के साथ ही हो सकता है। अगर आप इंटीमेट हुए अपने ट्विन फ्लेम के साथ तो आपको ये चीज़ पता होगा कि वो कितना डीप और कितना ही मेडिटेटिव स्टेट होती है। और you basically twin flames are born to get intimate. क्यों? क्योंकि Twinflames जब इंटीमेट होते हैं और वो लव अपना uh, वो एक लाइट की तरह होते हैं जो अपने आसपास सारों की लाइट जलाते हैं। तो तभी तो इतने सारे twin flame all over the world spread हुए हुए हैं, क्योंकि एक यूनियन होगा तो उनके आसपास बहुत सारे लोगों का पैटर्न टूटेगा अनकंडीशनल लव का। और यही रीज़न है कि आपको इतने सारे टेम्पलेट्स तोड़ने हैं। जैसे मेरी ट्विन फ्लेम है वो गर्ल है, तो हमारा टेम्पलेट ये है कि हमें लोगों को ये दिखाना है कि एक लड़का और लड़की ही अनकंडीशनल लव में नहीं हो सकते। अनकंडीशनल लव जो है वो एक सोल के बारे में है, नॉट अबाउट आवर बॉडीज़. तो इसी तरह आपको आपको अपने टेम्पलेट्स देखने हैं और इन टेम्पलेट्स को धीरे धीरे ब्रेक डाउन करना और उस फियर से बाहर निकलना है, उस टेम्पलेट के फियर से बाहर निकलना है। ज़रूरी नहीं है आप अपने आसपास के लोगों को जाके बोलना शुरू कर दीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कम्प्लीटली। बट येस, अगर आपको बहुत ज़्यादा डीप, बहुत ज़्यादा डीप आपके अंदर एक डिज़ायर है कि क्रेविंग है कि आपको अपने ट्विन फ्लेम के साथ इंटीमेट होना है, तो उसमें कुछ गलत नहीं है। टू बी वेरी फ्रैंक, देखिए अगर आपके मैस्कुलिन एक कार्मिक रिलेशनशिप में है तो आ, आप उस उनको बोल सकते हैं कि अपना कर्मा पहले क्लियर आउट कर लीजिए, उसके बाद आ, हम इसके बारे में we will think about it. But अगर आपके मैस्कुलिन ऑलरेडी सिंगल हैं और आप आ, ये ढूंढ रहे हैं कि आपको कैसे उस कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करना है। तो जितना ज़्यादा आप उनके साथ इंटीमेसी करेंगे और जितना ज़्यादा आप उनके साथ अपने अपने सेक्रल चक्रा बैलेंस आउट करेंगी, स्पेशली फेमिनेंस, <clears throat> तो मैस्कुलिन भी जो हैं वो लव की एनर्जी में आ जाएंगे, नॉट ओनली अबाउट sexuality. क्योंकि अगर आपने शिव शक्ति की स्टोरी सुनी है या पढ़ी है तो आपको इस बारे में बहुत अच्छे से पता होगा। और बहुत सारे मैस्कुलिन्स को ये भी लगता है, इंक्लूडिंग मी, मुझे भी लगता था कि मेरी ट्विन जो है वो मेरी लाइफ कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। बट ये भी एक ईगो ब्रेक ब्रेकेज आपका होगा, ये देखना कि आपके ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ कंट्रोल करने की कोशिश नहीं कर रही है, वो आउट ऑफ इनसिक्योरिटी वो चीज़ें कर रही हैं। तो ऐसे ही अगर आप भी देखना शुरू करेंगे आपको पता लगेगा आपके मैस्कुलिन ही नहीं है जो इंटीमेसी चाहते हैं, आप भी उतना ही चाहते हैं। अगर आप ट्रू ट्विन फ्लेम हैं तो आई डोंट थिंक सो कि आप उस चीज़ से बाहर रह सकते हैं या उस चीज़ से अलग रह सकते हैं या उस चीज़ को बोलेंगे अरे नहीं मुझे तो नहीं पसंद, ऐसा हो ही नहीं सकता। ट्रू twinflames के बीच में equal level of equal level of love, अगर दोनों लव करते हैं इक्वल लेवल ऑफ नफ़रत होती है। तो इसको ऐसे एग्जांपल, मिरर का एग्जांपल लेते हैं इसमें कि मान लीजिए कि आपको लगता है कि आपके ट्विन फ्लेम थर्ड डायमेंशन में ज़्यादा इंक्लूडेड है, फेक लाइफ ज़्यादा जी रहे हैं, फेक फेकनेस उनके आसपास ज़्यादा है, तो आपके ट्विन भी सेम ही आपके बारे में सोचेंगे कि आपके आसपास फेकनेस ज़्यादा है और आप फेक वर्ल्ड में ज़्यादा जी रहे हैं और फेक फ्रेंड्स आपके ज़्यादा हैं। तो ये दोनों तरफ से सेम होता है। इनफैक्ट आपकी मिररिंग इतनी स्ट्रांग हो सकती है कि आपके कार्मिक पार्टनर्स भी एक दूसरे को रिफ्लेक्ट कर सकते हैं, उनका फर्स्ट इनिशियल सेम हो सकता है, इनिशियल वर्ड उनका सेम हो सकता है, उनका बैकग्राउंड सेम हो सकता है, कुछ भी सेम हो सकता है। और जैसे ही आप अपने कर्मा रिलीज़ करेंगे आप देखेंगे कि ऑन द सेम साइड आपके ट्विन फ्लेम भी अपना कर्मा रिलीज़ करना शुरू कर रहे हैं। तो I really wanted to talk about this क्योंकि यूजुअली कोई sexuality के बारे में बात करना पसंद नहीं करता इंडिया में, और ना लोग uh, क्योंकि इसको एक गलत चीज़ माना जाता है। बट अगर आप फिफ्थ डायमेंशन और लव की एनर्जी में हैं और आप किसी के साथ इंटीमेट हो रहे हैं तो आई डोंट थिंक कि वो गलत है, वो लव है। और थर्ड डायमेंशन की बात नहीं कर रहे हैं हम, फिफ्थ डायमेंशन आपका हार्ट चक्रा आपके ट्विन के हार्ट चक्रा से कनेक्टेड है और आप उस लव वाली एनर्जी में हो, तो there is nothing wrong in it. I mean आप um, आप फिर अपने आप से भाग रहे हो एक्चुअल में, आप अपने ट्विन से नहीं भाग रहे हो। इट मीन्स कि आपको कहीं ना कहीं आपके सेक्रल चक्रा में कहीं ना कहीं हीलिंग अभी बाकी है, कई चीज़ें क्लीन आउट करनी बाकी है। बट अगर आपको ये लगता है कि आप उनको एनर्जी दे रहे हैं उनके बारे में सोच के या सेक्सुअली उनके बारे में सोच के आप उनको एनर्जी दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। आप और आपके ट्विन फ्लेम सेम हैं। अगर आप अपने ट्विन फ्लेम को एनर्जी नहीं देना चाहते तो मैं ये मानती हूँ आप अपने आप को भी एनर्जी नहीं देना चाहते, राइट? आप दोनों सेम हैं, I mean different bodies but same. तो बाहर से आप लोग अलग दिख सकते हैं, एज अ बॉडी अलग हो सकती है, आँखें अलग हो सकती हैं, आपका फेस अलग हो सकता है, बहुत चीज़ें अलग हो सकती है, but I don't think so inside से आप बिल्कुल सेम होते हो। और जब आप दोनों के चक्रास मर्ज होने शुरू होते हैं <coughs> और आप दोनों के चक्रास जब मर्ज होने शुरू होते हैं और जब आपके चक्रास अलाइनमेंट में आना शुरू होते हैं तो आप हार्ट स्पेस पे ज़्यादा आ जाओगे और आ जाते हो। तो अपने चक्रास पे वर्क कीजिए और जो आपके सेक्रल चक्रा में स्पेशली फेमिनिन्स आपके सेक्रल चक्रा में जो भी फियर्स हैं उनको प्लीज़ क्लियर आउट करिए। ये सब कर्मा था और ये होना लिखा था कहीं ना कहीं। और लास्टली यही बोलूँगी, चाहे कार्मिक हैं, चाहे सोलमेट हैं, चाहे ट्विन फ्लेम हैं, हेटरेट किसी के लिए भी नहीं रखनी। जब तक आप अपना पास्ट क्लियर आउट नहीं करेंगे, तब तक, जब तक आप हीलिंग नहीं करेंगे तब तक आप अपने ट्विन फ्लेम के साथ रहकर भी नहीं रह पाएंगे। रीज़न उसका ये है कि आपको हीलिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है इस जर्नी में, और वो आपके कर्मा पे डिपेंड करता है, आप, आपका कर्मा कितना है, यूनियन भी इस पे डिपेंड करता है आपने हीलिंग कितनी करी है और आपका कर्मा कितना बाकी है। तो फोकस कीजिए अपनी हीलिंग पे। ये मत देखिए वो कार्मिक के साथ क्या कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं, अवेकन हुए कि नहीं हुए, सो रहे हैं, जागे हुए हैं, कहाँ घूम रहे हैं, क्या कर रहे हैं, नन ऑफ योर बिजनेस। वो यूनिवर्स का काम है, यूनिवर्स अपने तरीके से खुद करवा लेगा वो चीज़ें उनसे, और आपका काम सिर्फ अपने हीलिंग पे वर्क करना है और उनको हार्ट स्पेस पे फील करना है। हार्ट स्पेस पे जब आप उनको फील करना शुरू करेंगे आपको लगेगा कि एक आउट ऑफ, मतलब आपने ऐसी चीज़ लाइफ में कभी एक्सपीरियंस ही नहीं करी, इतनी ब्यूटीफुल चीज़ होगी वो। ओके गाइस, तो आई होप आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिया करो। थोड़ा मेरा पर्पस भी इसमें पूरा होगा जब आप लाइक और सब्सक्राइब करेंगे और ये वीडियो शेयर करेंगे। Uh, मैं अपने पर्पस के और क्लोज़ आ जाऊंगी और बहुत लोगों को इसमें हेल्प मिलेगी, क्योंकि मुझे लगता है कि ये एक रॉ और ऑथेंटिक चैनल है जो बहुत सारी फेमिनिन्स की हेल्प कर रहा है और क्लैरिटी ला रहा है। तो मैं यही चाहती हूँ कि और फेमिनिन्स को क्लैरिटी मिले और जो उनकी कन्फ्यूजन है चीज़ों को लेकर वो और ज़्यादा क्लियर हो। Thank you so much.